नमस्कार दोस्तों आपको मेरा YouTube चैनल में फिर से स्वागत है जिसका नाम है Buy Sell Signal Software अगर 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 सेयर मार्केंट में काम करते हैं और लोस से परिसान है या पिर आप जितना एक्सपेंट कर रहे हैं उतना रेटेन आपको नहीं मिल रहे हैं तो थोड़ा सा टाइम निकल के मेरा वीडियो को देख लिजीए साइद आपके लिए कुछ बेनेफिट हो सकता है वीडियो को शुरू करते हैं और शुरू करने का पहले एक पर बता देना चाहते हूं अगर आप इस मार्केट में न्यू है एकाउंट ओपिन करना चाहते हैं या हम लोग तुरू जाने होना चाहते हैं जैसे हम लोग Alice Blue का साथ काम करते हैं काफी अच्छा ब्लोकर कंपनी है क आप इसरा फिसलेटिस पी दे रहा है और भी टीटेस में जान करने लेने के लिए वीडियो का नीच आपको डिस्क्रिप्सन मिलेगा वहाँ पर आइकाउन ओपिनिंग का एक फॉर्म का लिंक दिया हूँ है लिंक को ओपिन करके जिस फॉर्म को सम्मिट कर दीजिए आपका बना सकते हैं तो चलिए देखते हैं अल्टिमेट फुल डे में ये कैसा पर्फोंस किया आज को 16 तरीक है तो यहाँ पर सब्सक्रिप्स मार्केट ओपेन हुआ है अगर अब ऑप्शन ट्रेटर है तो ऑप्शन ट्रेडिंग के लिए वॉल्यूम इस वेरी वेरी इंपोर्ट बॉल्यूम इस वेरी इंपोर्टेंट इसके लिए क्योंकि प्राइस को अगर देखते हुए आप हमेसा ट्रेड करते हैं तो प्राइस बोर्ट टाइम ऐसा होता है जो आपको दोगा दे देता है प्राइस को देखते हुए आप एंट्री तो ले लेते हैं अबर थोड़ी द तो volume is very very important, selling के लिए भी important है बट buying के लिए जादा important है, तो देखिए देखते हैं हम लोग को यहाँ पर signal कहाँ पर बना, चलिए first हम लोग का software नहीं यहाँ पर sale का call बना था, यह जो rate कलर का arrow दिखाए देगा, this is the signal, जब भी भी कोई signal बनेगा आपका scanner पर automatically message आ जाता है, अभी sale का call कितना सही है, इसमें trade करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, कैसे आपको बता चलेगा, तीन condition देखना है, एक है नीचे का जो reward है, उसका color red होना है, middle में देखिए दो line दिखाए देगा, जो green से pink हो गया, और volume का जो pressure हो देखिए positive से negative में आ गया है, तो हमें साथ candle का closing value उसे आपको trade करना है, मतलब next candle का opening value, एक बर next candle बन गया तो call confirm हो जाता है, वाली उस topless हो जाया है, बट call repent नहीं होता है, बहुत सर ऐसा indicator होता है, जो signal आने का बाद market reverse हो जाने से signal repent हो जाता है, बट हम लोग के यहाँ पर signal repent होने का कोई option नहीं है, तो यह रहा आज का first sale call, ज आपको देखिए, दो pink color का line दिखाए देगा, जब तको दोनों line आपस में crossover हो कि इसका color change नहीं होगा, तब तक आप continue कर सकते हैं, जैसे देखिए, यहाँ पर मैं तोरह सा रोकूंगा, इस जगा पर आके देखिए, यह दोनों line आपस में crossover हो कि इसका color green हो गया, और नीचे क है, buying का call तो बना है, call अभी तक confirm नहीं है, तो हम लोग wait करेंगे कहां से volume confirm हो रहा है, तो देखिए, यहाँ से आपका call को confirm किया जाएगा, अब यहाँ से ही trade कीजिएगा, इसका पहले नहीं, तो देखिए, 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 यहाँ पर तोरह तो choppy तो किया अब अल्टिमेंट मार्केट अच्छा मोमेंट कर गया, volume अभी भी positive में है, नीचे का ribbon को भी देखिए, ओ ग्रीन में है, और जब तक middle का दोनों line आपस में crossover होगे, उसका color change नहीं होगा, तब तक आप wait कर सकते हैं, जैसे इस जगहाँ पर आपको दिखाए दे रहे, जो दो आपस में crossover होगे, इसका color change हो गया, पिंग में, तो आप यहाँ पर अपना position मना सकते हैं, जैकि middle में एक दो बार volume negative के लिए आया था, बट दूबार आप positive volume आ गया है, तो इसका मतलब है exit करने के लिए, ये crossover पो जादा important दीजे, या फिर नीचे का ribbon हो green है, वो green से जब red तो आपको इस candle तक वेट करने है, जिस candle पर buy का call बना, तो उसका बाद अला candle से volume यहाँ पर trend देखे ग्रेन हो गया था, तो ultimate देखेंगे, उसका बाद यहाँ पर देखे देखे मार्केट में एक अच्छा return देखे गया था, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर ट्रेड नहीं ल volume काफी strong तक जितना strong volume रहेंगा उतना अच्छा आप यहाँ पर profit बना सकते, ultimate देखेंगे, यहाँ पर buying का call बना, फिर selling का call बना, इस टाइप का situation में क्या concept पर देखेंगे, इसको तो रहा wait करते हैं, उसका बात समझाते हैं, जैसे देखेंगे, यहाँ पर देखेंगे, market सप पास, अब यह जो situation इसको अगर मैं छोटा करता हूँ, यहाँ से लेकिए, यहाँ तक देखें, market में जो pressure है, वो volume positive में है, और इसका अंदर जितना भी sale का call बन रहा है, जैसे यह जो sale का call बना, या यह जो sale का call बना, यह दूनों sale का call आपके लिए false हो जाएगा, यह जो zone है यहाँ पर आपको buying का तरफ ही focus करना है, selling पर आप focus नहीं कर सकते हैं, तो इसके लिए volume is very important, अगर आप option trader है, या future में भी काम कर रहे हैं, या कोई भी segment में काम कर रहे हैं, तो price action का साथ volume को देखना बहुत ही जरूरी है, price action का साथ volume concept मैच होगा, तब ही जाके trade कीजिए, चलेगे हैं, तो like से जरूर कीजिए, first time channel को देख रहे हैं, तो subscribe करना ना बुलिए, notification का उन कर लीजिए, ताक कि इस तरीका का वीडियो आपको continuously मिलता रहे, thank you, thank you so much, goodbye